आज किसान के घरों से लूट हो रही है और प्रधान मंत्री जी के दो पून्जी पती मित्रों को पूरी छूट की गई है आपके सामने आकर प्रधान मंत्री जी ने बार बार हर चुनाओं में ये वादा किया था कि गन्ने का भुक्तान आपको दिया जाएगा मैं आपसे पूछना चाहती हूँ आपको मिला इसी समय जब पूरा देश तडप रहा है किसान तडप रहा है भुक्तान नहीं हो रहा है इसी साल में अगर आप देखेंगे कि इन एक दो खरब पती मित्रों ने कितना पैसा कमाया तो आप चौक जाएंगे हजारों करोड कमाया है और आप सड़क पे बैठे हुए अपने हक के लिए संघर्ष कर रहे हैं अंदोलन कर रहे हैं और कोई सुनने को तयार नहीं है लगता है कि हमारे प्रधान मंत्री जी भी एक तरे से उन्हीं अहंकारी राजाओं की तरे बन गए है उनको ये भी समझ नहीं आ रहा है कि जो जवान इस देश की सीमा को सुरक्षित रखता है वे जवान किसान का बेटा है उस जवान का आदर करना चाहिए किसान का आदर करना चाहिए देखिए देश की जो स्थिती है वो शायद मेरे से अच्छी तने आप सब जानते हैं एक ऐसा समय आया है कि नब्बे दिनों से लाखों किसान इस देश की राजनीती में के बाहर दिल्ली के बाहर बैठे हुए हैं संघश कर रहे हैं अंदोलन कर रहे हैं दो सब पंद्रा किसान शहीद हुए बिजली काटी गई पानी रोका गया उन्हें मारा गया पीटा गया वे शांती से बैठे थे देश की राजनी की सीमा को इस तरह बनाया गया जैसे देश की सीमा थी तमाम पुलीस की फॉर्स लगाई गई किसानों को प्रताड़ित किया गया जो किसान अपने बेटे को देश की सीमा पर देश की रखवाली करने के लिए भेजता है उस किसान को अपमानित किया गया उसे जलील किया उसे देश द्रोही कहा आतंकवादी कहा प्रधान मंत्री जी ने पूरे सांसत के सामने उसका मजाख उड़ाया उसे परी जीवी कहा आंदोलन जीवी कहा देखिए इनसान की तरह देश का भी एक हृदय होता है उस हृदय के धड़कने से देश जीवित होता है मेरा मानना है कि हमारे देश का हरिदे, उसका दिल किसान है जो जमीन से जुड़ा है, जमीन को सीचता है, उसे उपजाव बनाता है इस देश का अन दाता है, इस देश को जीविट करता है लेकिन आज जब चौधरी तिकायत जी के आखों में आसु आते हैं तो हमारे प्रधान मंत्री जी के होटों पर मुस्कुराहट आती है उन्हें मजाक सूचता है आज किसान के घरों से लूट हो रही है और प्रधान मंत्री जी के दो पूंजी पती मित्रों को पूरी छूट दी गई है आपके सामने आकर प्रधान मंत्री जी ने बार बार हर चुनाओं में ये वादा किया था कि गन्ने का भुक्तान आपको दिया जाएगा मैं आपसे पूछना चाहती हूँ आपको मिला मैं आप से पूछना चाहती हूं दुगनी हुई आपको मालूम होगा कि पूरे देश भर में पूरे देश भर में गन्य का भुक्तान 15,000 क्रोड रुपए है और आज मैं आपको बताना चाहती हूं चाहिद आपको ये नहीं मालूम होगा कि प्रधान मंतरी जी ने अपने लिए दुनिया में भरमन करने के लिए दो हवाई जहाज खरीदे और उन दो हवाई जहाजों की कीमत 16,000 क्रोड रुपए है आपके गंदें के भुकतान से ज्यादा उनके पास अपने दो हवाई जहाजों को खरीदने के लिए पैसे हैं लेकिन आपके देश भर के किसान के भुकतान के लिए पैसे नहीं है ये श्थिती है आज देश की आपसे वादा किया गया था कि 14 दिनों में भुक्तान होगा लेकिन आपने क्या देखा पिछले चार सालों में गन्ने का दाम नहीं बढ़ा 16,000 करोड के दो हवाईजास खरीदे गए 20,000 करोड की स्कीम बन रही है कि जो संसथ भवन है जो देश की राजधानी इंडिया में इंडिया गेट है और उसके आस पास की जो इमारते हैं उनके सुंदरी करन के लिए 20,000 करोड की स्कीम बन रही है लेकिन आपके गन्ने के भुक्तान के लिए 15,000 करोड उपलब्द नहीं हैं डीजल आपको 2018 में 7 रुपे में मिलता था आज कहीं 80 रुपे कहीं 90 डीएपी 1100 रुपे में मिलता था आज 1200 रुपे का है बिजली के बिल बढ़ते चले जा रहे हैं गैस सिलिंडरों की कीमत बढ़ती चली जा रही है मगर आपके गन्य के दाम आपको नहीं मिल रहे हैं वह वही का वही है मैं कुछ दिनों पहले बिजनोर गई, कुछ किसानों ने मुझे पर्चियां दिखाई शायद ऊसी दिन जो नया दाम है वो जारी किया गया था उससे पहले की पर्चियां दिखाई उस पे जीरो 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 लिखा था आपको मालुम होगा कि भाजप्पा सरकार ने पिछले साल डीजल पे जो टैक्स लगाई उससे साड़े तीन लाग करोड रुपय कमाए मैं पूछना चाहती हूँ कहां गए वो रुपय 2014 से अब तक मोदी सरकार ने पेट्रॉल डीजर पर टैक्स बढ़ा कर आपको मालुम नहीं होगा 21,50,000 रुपय कमाए मैं पूछना चाहती हूँ कहां गया वो पैसा जिसका हक है जो दिन रात इस देश के लिए काम करता है जो अपने पसीने से अपने खून से इस देश को सीचता है उसको क्यू नहीं मिला है ये पैसा नौजवान को क्यू नहीं मिला रोजगार क्यू नहीं दिया और जब वही किसान प्रताडित होकर अपनी समस्या लेकर आपके पास आया तो आपने उसकी बात क्यों नहीं सुनी दिल्ली का बॉडर नरिंदर मोधी जी के घर से कितना दूर है पाथ से किलोमीटर दूर होगा और वही प्रधान मंद्री जो अमेरिका जा सकते थे पाकिस्तान जा सकते थे चीन जा सकते थे जिन्होंने पूरी दुनिया में भ्रह्मण किया वो उन लाखों किसानों के पास नहीं जा पाए उनके आसों पोच नहीं पाए उनकी बात नहीं सुन पाए क्यों? क्योंकि उनकी राजनीती सिर्फ अपने लिए है अपने लिए और अपने खरबपती पूंजी पती मित्रों के लिए है इसी समय जब पूरा देश तड़प रहा है किसान तड़प रहा है बुक्तान नहीं हो रहा है इसी साल में अगर आप देखेंगे कि इन एक दो खरबपती मित्रों ने कितना पैसा कमाया तो आप चौक जाएंगे हजारों करोड कमाया है और आप सड़क पे बैठे हुए अपने हक के लिए संघर्ष कर रहे हैं अंदोलन कर रहे हैं और कोई सुनने को तयार नहीं है जो तीन कानून निस सरकार ने निकाले हैं उनका सार तो आप जानते ही होंगे पहला कानून कि प्राइवेट मंडिया लगेंगी और सरकारी मंडियों में जो टैक्स लिया जाता है वो प्राइवेट मंडियों में नहीं लिया जाएगा इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि आस्ते आस्ते सरकारी मंडियां बंद हो जाएंगी और आप सब जानते हैं कि सरकारी मंडियों की खासियत ये है कि आपको न्यून्तम समर्थन मूल्य मिलता है कि कोई भी कहीं से भी आकर आपको ये नहीं कह सकता कि आपको कम दाम पे आपसे खरीदेगा प्राइवेट मंडियों के खुलने से और उनको मजबूत बनाने से क्या होगा बड़े बड़े खरब पतियों की मनमानी होगी जो दाम चाहते हैं वही देंगे जब खरीदना चाहते हैं तभी खरीदेंगे जब बेचना चाहते हैं तभी बेचेंगे दूसरे कानून में लिखा है कि contract farming होगी Contract farming का क्या मतलब है इसका मतलब है कि आपके गाओं में आपके जिले में आकर बड़े बड़े खरबपती आपके साथ एक सौधा कर सकते है कि देखिए आप 10 लोग हैं आप हमारे लिए गंडा उगाईये जब गन्ना उग जाएगा हम आपको इसके लिए 500 रुपे देंगे लेकिन जब आप उसको गाएंगे तो अगर उस खरब पती का मन हो तो वह आपसे कह सकता है कि ना मैं आपको 500 रुपे दूँगा और ना मैं आपका गन्ना चाहता हूँ उसको कहने की अनुमती है वो कुछ भी कर सकता है क्यों? क्योंकि इस कानून के तहट आपकी कोई सुनवाई नहीं है अगर आप अदालत में जाना चाहेंगे उसकी शिकायत करना चाहेंगे तो आप सिर्फ SDM के पास जा सकते हैं और उनके उपर जो एक अधिकारी है उनके पास जा सकते हैं लेकिन आप अदालत नहीं जा सकते आप अपने हग के लिए लड़ नहीं सकते ये लिखा है उस कानून में तो आप सोच सकते हैं की एक तरफ आप और आपकी छोटी सी खेती और दूसरी तरफ प्रधान मंत्री के बड़े-बड़े खरबपती मित्र आप बताईए किसकी सुनवाई होगी ये जो नए कानून बनाए गए हैं इन कानूनों के तहट यूंतम समर्थन मूल्य खतम होगा सरकारी मंडिया खतम होगी आपके हक खतम होगे और जिस तरह से इन्होंने इस पूरे देश को अपने दो तीन मित्रों को बेचा है उस तरह आपको आपकी जमीन को आपकी कमाई को ये अपने मित्रों को अपने खरबपती मित्रों को बेचना चाह रहे हैं तो ध्यान रखिए और आप जागरुख हैं मैं जानती हूँ आप कितना संघर्ष कर रहे हैं जैसे पंकर जी ने कहा सिर्फ पूरा देश नहीं पूरी दुनिया देख रही है और कभी-कभी लगता है कि हमारे प्रधान मंत्री जी जैसे पुरानी कहानियों में अहंकारी राजा होते थे जो जैसे-जैसे उनकी सत्ता बढ़ती चली जा रही थी वो अपने महल में बंध हो जा रहे थे लोग उनके सामने सच्चाई कहने से डरतें लगे उनके सामने गिर गिराने लगे उनका अहंकार बढ़ने लगा ऐसा लगता है कि हमारे प्रधान मंत्री जी भी एक तरह से उन्हीं अहंकारी राजाओं की तरह बन गए है उनको ये भी समझ नहीं आ रहा है कि जो जवान इस देश की सीमा को सुरक्षित रखता है वे जवान किसान का बेटा है उस जवान का आदर करना चाहिए किसान का आदर करना चाहिए और जब महीनों से संघर्ष चला आ रहा है वही देश वासी जिसने प्रधान मंत्री को सत्ता दी जिसने उन्हें प्रधान मंत्री बनाया उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि उनकी सुनवाई होनी चाहिए कि आपसे बातचीत होनी चाहिए वो कहते हैं कि एक कानून आपके लिए बना है किसानों के लिए बना है तो क्या वो बता सकते हैं कि किस किसान ने बनाया किस किसान से बात की और अगर पूरे देश भर का किसान कह रहा है एक बाइ प्रणान वंत्री जी हमें ये आपका कानून नहीं चाहिए वापिस ले लीजिए इसको तो वह वापिस क्यों नहीं ले रहे हैं इस कानून को रद क्यों कर रहे हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सुस्क्राइब करें और शेयर करें